हेलो स्टूदेंट्स, माइ नेम इस खुशाल्द रिपाठी एंड आ इम डीजटी मैथेमेटिक्स इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे एक्सराइज 5.2 से क्वेशन नमबर 13 फ्रॉर 10th क्लास NCRT अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं इसके लावा आप मुझे टैलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं यह चैनल नेम अगें खुशाल्द रिपाठी नाव लेट्स स्टाट क्वेशन नमबर 13 तो इस इस पुशा गया है कि ऐसे कितने 3 डिजिट नमबर हैं जो 7 से डिजिबल होंगे हमें यह पाइंट करना है मला वो टोटल नमबर बताने हैं जो 3 डिजिट भी हों और 7 के साथ वो 7 से डिजिबल भी हों तो देखें इस कोईशन को स्टार्ट करने से पहले हम बात करेंगे उन नमबर की जो 3 डिजिट है तो रफली आप समझ सकते हैं सबसे पहला जो 3 डिजिट नमबर है वो है 100 और जो सबसे आखरी नमबर है 3 डिजिट डैट इस 999 बट यहां पर एक कंडिशन एप्लाई है वो कि 3 डिजिट नमबर हो साथ के साथ 7 से डिजिबल भी हो तो अगर मैं फर्स नमबर की बात करूं 100 से 999 के बीच में तो वो पहला नमबर होगा 105 यहां लिख देता हूं 105 यह 7 से डिजिबल है इसके जस्ट नमबर देखना चाहेंगे कि जो 7 से डिजिबल हो अब अगर आप पूछना चाहते हैं कि मुझे कैसे पता कि 100 के बाद 105 तो obviously मैं चेक कर लूँगा 100 को 7 से डिवाइट करके वो नहीं होगा 101 को डिवाइट करूँगा वो भी नहीं होगा तो इसी तरह से 102 को डिवाइट करूँगा 7 से तो वो भी नहीं होगा लेकिन 105 को अगर मैं 7 से डिवाइट करूँगा तो वो होगा और इसी तरह से मैं next number चेक कर लूँगा 112 इसके बाद 119 और इसके बाद भी अगर मुझे लिखना है तो मैं 119 में 7 add कर दूँगा तो ये तो हमारे starting के number होगे लेकिन last three digit number जो 7 से भी divisible हो तो हम अची तरह जानते हैं कि 999 तो नहीं है अगर आपको लगता है तो आप इसे डिवाइट करके देख लीजिए तो इसी तरह से आप 999 से पीछे चलिए 998 चेक करिए 998 997 चेक कीजिए 996 चेक कीजिए जब आप चेक करेंगे तो आपको पता लगेगा कि 994 is the last 3-digit number which is divisible by 7 so let me correct it okay this 994 is the last number which is divisible by 7 तो देखे अब concept यह है हमारे पास यह इस तरह की arrangement आ गई है और हम देख पा रहे हैं कि सभी numbers का जो difference है वो 7 तो एक तरह की AP form हो रही है और ऐसी AP जिसकी last term क्या है 994 तो अगर यह 994 last term है तो हमें क्या करना होगा हमें n की value निकालनी होगी हमें देखना होगा कितनी terms हैं यहाँ पर तो चलिए start करते हैं और इस AP की help से हम लिख देते हैं यहाँ पर given is first term that is small a it is equal to 105 common difference that is small d it is equal to 112 minus 105 which is equal to 7 alright and an जो की last term है हमारी it is 994 तो अगर हमने previous questions में पर discuss किया था अगर हमें last term की position पता चल जाए तो हमें पता लग जाएगा कि इसमें कित्ती terms हैं और we need to find small n alright now start the solution तो देखिए आप कैसे start कर सकते हैं आप लिख सकते हैं यहाँ पर solution we know a n is equal to a plus n minus 1 into d and we need to find the value of n so now put these values a n is equal to double nine four equal to 105 plus n minus 1 d is equal to 7 alright तो 105 को आप left hand side पर shift कीजे this is double nine four minus 105 it is equal to n minus 1 into 7 alright double nine four को अगर आप subtract करते हैं 105 से then you will get 889 this is 889 equal to n minus 1 into 7 alright अब आगे अगर आप 7 को left hand side पर shift कर दें और 889 को 7 से divide कर दीजे okay so it is 889 divided by 7 it is equal to n minus 1 okay so इसको अगर आप solve करेंगे then you will get 1, 2, 7 1, 2, 7 is equal to n minus 1 alright अब देखे n की value निकालने के लिए 1 को आप left hand side पर shift कीजे so it is 127 plus 1 equal to n alright so यहां से आप कह सकते हैं n is equal to 128 okay so यहां से आप कह सकते हैं जो 994 जो last number है इस finite AP का इस वाली AP का उसकी position के है 128 it means यहां पर total कितने numbers हैं वो है 128 तो हम indirectly यह भी कह सकते हैं कि there are 128 3-digit number which are divisible by 7 alright तो इस तरह से आप इस question को solve कर सकते हैं और इस से related आने वाले questions को भी deal कर सकते हैं तो अब यहां पर लिक लेता है अपना final answer hence hence there are 128 3-digit number 3-digit number 3-digit which are divisible by 7 alright student thank you 3- कि कि अपयर 3-digit number copy 3-bag 0 5-6-illo झाल झाल